जगबूड खुब समयमा गुन दुन्यमा खुब लोकार आओ हतात ते खुब दूष्ट अननुक्सान करनार हुई गय हतात या होडा वेट हतात का देवनी एक मोठा जगबूड कन ये पुरे दुन्यला नास करूला नकी करना पन देव नुहुला हेरी खुश हता तो दूष्ट मान्सासे मदी रहनार एक धार्मिक मानुस हता देवनी नुहुला सांगा का तो एक खुब मोठा जगबूड लोयूला हा ते कारणे तेनी नुहुला एक मोठी होडी बनूँला साथी सांगा देवनी नुहुला लग भग 140 मिटर लांबी 23 मिटर पगल औन 13.5 मिटर उच्ची होडी बनूला साथी सांगना नुहुला ती लाकडा कन बनूला हता औन तेने मां तीन माल खोब खोले एक छत औन एक खिड की बनूला हता ती होडी नुहुला तेना कुटुम ना लोका औन जमिन उवर ले दरेक परकार ने जनावरा साहला ते जगबूर पासुन बच्वी राखी नुहुला नी देवनी गोठ मानी तेनी अन तेने पोशासी जिसा देवनी सांगेल तिसी जोडी बनूई काका ती होडी खूब मोठी हती ते साथी ती बनूला साथी खूब वर्षा लागना नुहुनी लोका साला येनार जगबूर ने बारा माच जेतवनी दिदा अन तेहाला देव सव फिरूला साथी सांगा पन तेही तेने वर विश्वास नहीं करा देवनी नुह अन तेना कुटुमने लोका साला, तेहने साथी अन जनावरा साला पूरा पढ़ा ओडाक जवन गोला करूला हुकूम भी दिदा जद वो अखा तयार हता तो देवनी नुहला सांगा का यो समय तेला तेनी बाईकोला तेने तिनी पुशा साहला औन तेने बाईका साहला अखा मिली नी आठ जना साहला होडी मा जावला हता देवनी दरेक जनावरा लिटका सा नर अन मादा साहला नुह पासी दवाडा जेती ते होडी मा जाई सकत अन जग बुढ़ना समय मा बची सकत देवनी इसा दरेक परकार ना जनावरा सा साथ नर अन साथ मादा साहला दवाडा जेहाला बलिदान करूला उपेक करी सकाई ज़ो जद्व ते अखा होडीमा जाही पूर्णात तो पदर देवनी होडीने दारला बंद करी दिदा तहा पानी वर्षुला चालू हुई ना अना पानी वर्षत गे वर्षत गे अटके वगर 40 दीस अना 40 रात पावत पानी वर्षत रहना अखे दुने नी दरेक वस्तु होडे सुधी का उचा मो उचा डोंगर भी पानी मा बुड़ी गयत। अखे दुने नी दरेक वस्तु होडे सुधी का उचा डोंगर भी पानी मा बुड़ी गयत। अखे दुने नी दरेक वस्तु आजू वा ठेरी अणी तिस्री वकत कबुत्रीला बाहर दवाडना। ये वखत तिला रहुला जागा मेले गई अनती परत नहीं ही पानी सुकाईज़त जा हता दोन महिना मागोन देवनी नुहुला सांगा आता तु अनतुना कुटुमना लोका अना अखा जना वरा होडी मासुन निंगी ये खूब पोसा अना नातुस पंतुस उत्पन करा अना धरतिला भरी दे ताहनु अना तेना कुटुमना लोका होडी मासुन बाहर निंगी आना नू होडी मासुन बहर निंगना मागून तेनी एक वेदी बनवी अना बलीदान ने साथी उपेक करी सकाई जत इसा दरेक परकार ने जनावरा मासुन थोड़ाक साला लिनी बलीदान चड़ाँना देव ते बलीदान कण खूस हुईना अननू तेने कुटूम ने लोका साला असिरवात दिना देवनी संगा मा प्रतिगना कराह का मानसा मार्फटे करता हा ते वेट कामा से कारणे मा फिरी कदी धरतिला सराप नहीं देना कात जगबुढ मार्फटे दुनेला नास नहीं करना जोके मानुस तो बारिक रह ते समय पाशुनाज पापी एहा। मागुन देवनी तेने करार नी निशानीने रूपमा पुड़ा देव धनुला बनवना। जद्व कदी भी आकासमा देव धनु देखाई जहा। तो देव आठव करिल का तेनी काई करार करे लहा। अनति साइज तेना लोका भी आठव करते हैं।